नमस्कार, Taal Thok Ke Special Edition में आपके साथ मैं अदिति त्यागी और कल है भारत बंद। इस बंद का आह्वान किसानों ने किया है, लेकिन आप लगातार ये भी देख रहे हैं कि किस तरह सियासी जमीन तलाश रहे राजनीतिक दल इस आंदोलन में सेंध लगाने की कोशिश कर रहे हैं। अब कल जब भारत बंद की बात कही जा रही है, कुछ संभावित तस्वीरों की, कल आपको किस तरह की संभावित तस्वीरें देखने को मिल सकती हैं उस पर बात करना चाहती हूं। भारत बंद पर आप जानते हैं किसान शांतिपूर्ण तरीके से आंदोलन कर रहे हैं, कल भी वो शांतिपूर्ण तरीके से ही आंदोलन करेंगे, लेकिन सियासी दलों के कार्यकर्ता जबरदस्ती बंद कराने की कवायद करते आपको दिखाई दे सकते हैं। लगातार उनकी कोशिश ये रहेगी कि आग में घी डालने का काम किया जाए। तो एक तरफ किसान होंगे जो शांति से धरना प्रदर्शन करते नजर आएंगे, तो दूसरी तरफ अगर आप तस्वीरें देखें, ट्रेन की पटरियां उखाड़े जाने की, ट्रेनों को रोके जाने की, बसों में तोड़फोड़ की, गाड़ियों में तोड़फोड़ की, तो इसे मानकर चलिए उसमें किसान नहीं पॉलिटिकल पार्टियों की साजिश होगी, उन दलों की साजिश होगी जो इस बंद के माध्यम से अपनी खोई हुई सियासी जमीन को वापस पाना चाहते हैं। और इसीलिए Taal Thok Ke Special Edition, क्या रास्ता रोकने से हिंदुस्तान बंद हो जाएगा? सवाल इसलिए क्योंकि डिजिटल युग में रहते हैं हम, तो डिजिटल युग में बंद से कितना असर पड़ेगा? किसान आंदोलन बहुत जरूरी है, लेकिन क्या भारत बंद किसी तरह की कोई मजबूरी है? भारत बंद से चोट किसको होगी, किसे नुकसान होगा? क्योंकि यह भी बात उठ रही कि आम लोगों को इससे सबसे ज्यादा नुकसान होगा, उनकी आवाजाही में फर्क पड़ेगा, उनके काम में फर्क पड़ेगा, ऐसे कंसर्न्स लोगों द्वारा जाहिर किए जा रहे हैं। और साथ ही देश की राजनीति से, बंद की राजनीति से मुझे कहना चाहिए, क्या देश को क्षति नहीं होगी? ये बड़ा सवाल है, ये सियासी दलों से सवाल है। तो कई खास मेहमान हमारे साथ हैं, लेकिन इस वक्त हमारे साथ स्पेशल गेस्ट हैं, हमारे साथ केंद्रीय मंत्री जनरल वीके सिंह हैं। और जनरल वीके सिंह, बहुत बहुत स्वागत है सर Zee News के लिए वक्त निकालने के लिए। जय हिंद सर। सबसे पहले तो भारत बंद को लेकर आपका क्या कहना है?
देखिए, भारत बंद का जो एक इसके बारे में जो कॉल दी गई है, उसके लिए आह्वान किया गया है, ये सब विपक्षी राजनीतिक दलों के द्वारा है। और जैसा कि आज योगी आदित्यनाथ जी ने, माननीय मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश ने कहा कि विपक्षी दल अपनी बंदूक भोले भाले किसानों के कंधों पर रखकर चला रहे हैं, यही स्थिति है। आप इसमें विपक्षी दलों का क्या काम है? भाई, किसानों की समस्या है, किसान सरकार के साथ बात कर रहे हैं, किसानों के पांच दौर हो चुके हैं बातचीत के, सरकार सकारात्मक रूप से उनके साथ बैठी हुई है, उनकी जो समस्याएं हैं सरकार उनको सुलझाने के में सक्षम है। तो इसके अंदर ये विपक्षी दल कहां से आ गए?
इनकी समस्या तो नहीं है, इनका कोई इसमें लेना देना नहीं है। तो अगर आप इसको देखेंगे कि भारत बंद जो है वो सारी की सारी चाल, सारी की सारी इसकी प्लानिंग विपक्षी दलों के द्वारा है ताकि अराजकता फैलाई जा सके। और मैं इसको इस रूप में देखता हूं कि एक बहुत ही गलत चीज की जा रही है और उसके अंदर भोले भाले किसानों को उसका जरिया बनाया जा रहा है।
हम्म हम्म। तो आप जनरल सर, आपने यहां पर अराजकता फैलाए जाने की कोशिश की बात की है, मैं उस पर आऊंगी आपके पास, लेकिन आप कुल मिलाकर यह कह रहे हैं एक तरफ किसानों का आंदोलन है, दूसरी तरफ विपक्ष है जो इसे लगातार हाईजैक करने की कोशिश कर रहा है।
देखिए, ये विपक्षी दल इसको सिर्फ हाईजैक कर रहे हैं। अच्छा, हमारे जो किसान हैं इतने भोले हैं कि इस चीज को समझ नहीं रहे कि उनको जो है एक जरिया बनाया जा रहा है विपक्षी दलों के अपने फायदे के लिए, उनके निहित स्वार्थ के लिए। और ये जो चीज है मेरे ख्याल से ज्यादातर देशवासी इसको देख रहे हैं, लेकिन फिर भी हम देखते हैं बड़े-बड़े नेताओं के नाम आ रहे हैं कि जी हम भारत बंद को सपोर्ट करते हैं, 22 दलों के नाम आ रहे हैं। क्या है ये? ये सिर्फ एक ही चीज दिखाता है कि विपक्षी दलों के पास और कुछ नहीं है, वो किसानों का मुद्दा लेकर एक ऐसी चीज फैलाना चाहते हैं कि जी देखिए वो कनाडा से भी हमारे पास असिस्टेंस आ रही है, वहां से भी असिस्टेंस आ रही है। उनको कुछ पता ही नहीं है। तो किसान की समस्या क्या है वो तो भारत में ही सॉल्व होगी ना। किसान की समस्या कनाडा से तो नहीं है, किसान की समस्या वहां पे जो लोग रह रहे हैं उनके साथ नहीं है। किसान की जो समस्या है सरकार उनके साथ बातचीत कर रही है, सरकार के बातचीत के दौर हुए हैं। और मैं सोचता हूं अगर सकारात्मक तरीके से किसान अपनी समस्या को रखता है और उसी सकारात्मकता के साथ जिस तरह सरकार उनके साथ खड़े होकर बैठी है वहां पर, जो उनके साथ बातचीत कर रही है, इसका पक्का हल है। ऐसी बात नहीं है कि हल नहीं है, लेकिन हल के लिए थोड़ा सा विवेक की आवश्यकता है, थोड़ा सा समझदारी के साथ हम क्या करना चाहते हैं क्या नहीं करना चाहते। अभी मैं देख रहा था कि जी ये काला कानून है वापस करो।
हम्म।
आप 2008 का ट्रिब्यून देखिएगा, फ्रंट पेज के ऊपर किसानों का आंदोलन दिखाया गया है। किस चीज के लिए? कि हमको मंडियों से मुक्त करो। सरकार ने मुक्त कर दिया, अब आप कह रहे हैं नहीं जी हमें तो मंडी चाहिए। अरे एक बात तो <laughs> सारी चीजें एक चीज तो होनी चाहिए।
आप ऐसे कैसे कह सकते हो कि दो साल पहले आपने कहा जी हम ऐसा नहीं करना चाहते, तीन साल पहले आपने कहा हम ऐसा नहीं करना चाहते, आज हम ऐसा करना चाहते हैं। तो इसके पीछे और कुछ नहीं है, सिर्फ और सिर्फ विदेशी जो हमारे चाहे विदेश के लोग हों चाहे हमारी विपक्ष की पार्टियां हों, किसी न किसी तरीके से सरकार को नीचा दिखाने के लिए यह काम कर रहे हैं।
ठीक। जनरल सर, आप ये कह रहे हैं कि आ, सरकार को नीचा दिखाने की ये साजिश है। आप विदेश के लोगों का जिक्र कर रहे हैं, आप विपक्ष को कटघरे में खड़ा कर रहे हैं और आप कनाडा का भी जिक्र कर रहे हैं। मैं मैं इन सभी पहलुओं पर आपके पास आऊंगी, लेकिन जो आपने जिस तरीके से हाईलाइट किया कि यूपीए के काल में 2008 में, क्या इसका मतलब यही निकाला जाए कि सभी सियासी दलों की यहां पर एक तरीके से बात करूं, जब सत्ता में होते हैं तो अलग भाषा बोलते हैं और सत्ता जाते ही तेवर बदल जाते हैं?
देखिए, दिक्कत ये है कि जिस तरीके से पिछले छह साल के अंदर विकास हुआ है हर वर्ग का, और खासकर ऐसे वर्ग जो जिनके अंदर किसान आता है, जिसमें शोषित आते हैं, जिसमें वंचित आते हैं, सबके ऊपर माननीय मोदी जी ने हर एक तरह की योजनाएं बनाई हैं। 170 से ज्यादा योजनाएं बनाई हैं, जमीन पे काम कर रही हैं। किस सरकार ने कभी किसान निधि उनके खातों में पहुंचाई, किसान मान धन उनके लिए रखा कि उनको पेंशन के रूप में मिले? किसने आज तक कोशिश की कि जो हमारी सॉइल है, जो ज़मीन है, उसका परीक्षण होना चाहिए ताकि उसको पता चले कि इसमें डालना क्या है मैंने? किसने जो है नीम कोटेड यूरिया दिया ताकि यूरिया जो है एक्सपोर्ट ना हो, हमारे यहाँ पे लगे और वो अच्छे तरीके से लोगों को मिले। किसान के लिए आप जो भी चीज़ देखिए, हर चीज़ की कोशिश की जा रही है। अगर अब किसान को अगर कोई समस्या है, सरकार आराम से बात कर रही है, आप सरकार के साथ बात करिए। इसके अंदर विपक्षी दलों का कोई रोल नहीं है।
ठीक है, आप कह रहे हैं कि
मैं तो कहता हूं जो किसान संगठन है वो विपक्षी दलों को कहें कि भैया आप बैठो, हमने आपके लिए लंगर लगा दिया, आप लंगर खाओ, हम जाकर सरकार के साथ बात करते हैं।
ठीक, तो आप सर, आप कह रहे हैं कि जो सरकार के बीच में और जो किसान संगठन है उनके बीच में जो बातचीत चल रही है वो सकारात्मक है। आप कह रहे हैं इसमें विपक्षी पार्टियों का कोई रोल नहीं है। आप भी लगातार किसानों से मिल रहे हैं और आपकी अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी में बहुत बड़ा एक ग्रामीण इलाका आता है। जो किसान आपसे मिल रहे हैं वो आपसे किस तरह की चिंताएं, अपनी आशंकाएं और डर की बात कर रहे हैं?
देखिए, जिस दिन विधेयक आया था 99% किसानों ने कहा ये बहुत अच्छी चीज है, हमको आज़ादी मिल गई, हमको मंडी से आज़ादी मिल गई, अब हम स्वतंत्र हैं, कहां पर हम बेचना चाहते हैं, जहां पे हमको अच्छा दाम मिले, हम क्या करना चाहते हैं, ये सब चीज़ें जो हैं उन्होंने बताई। अब हमारा जो किसान है ज्यादातर गन्ना किसान है पश्चिमी उत्तर प्रदेश में, उसको कोई समस्या नहीं है, इस टाइप की समस्या ही नहीं है। जितना पैसा प्रोक्योरमेंट करने के बाद जितना गन्ना उठा है, जितना पहले चार चार पांच पांच साल किसान को पैसा नहीं मिलता था, अब सिर्फ एक साल से कम का पैसा बचा है उसका, वो भी हो जाएगा पूरा। तो ये सब कहने की बातें हैं कि जी अभी किसानों को अचानक समस्या शुरू हो गई है, ऐसा नहीं है। किसानों को बरगलाया जा रहा है विपक्षी दलों द्वारा, और मेरा मानना है कि इसका हल किसान और सरकार के बीच में होगा, विपक्षी दलों की इसमें कोई जगह नहीं।
जनरल सर, आप कह रहे हैं कि किसानों को बरगलाने का काम यहां पर जो विपक्षी पार्टियां हैं वो कर रही हैं, लेकिन फिर मेरा सवाल ये, कनाडा जिसका जिक्र अभी आपने भी किया, ये कनाडा की एंट्री किसने कराई इसमें? जो प्रोपेगेंडा इस वक्त हम देख रहे हैं किसान आंदोलन की आड़ में, एक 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 एक, एक छोटा सा सेक्शन है जिस पर प्रोपेगेंडा चलाने की कोशिश कर रहा है, उस पर आप क्या कहेंगे? प्रोपेगेंडा कौन चला रहा है किसानों के नाम पर?
इस समय कुछ विपक्षी दल ऐसे हैं जो इस चीज को फैलाना चाहते हैं बाहर, कुछ ऐसे हैं जिनका वर्चस्व बिल्कुल खत्म हो गया है, वो दोबारा चाहते हैं कि वो खड़े हो जाएं किसी तरीके से इसके जरिए। तो कई तरीके की चीजों को किया जा रहा है, और मेरा मानना है कि इसके अंदर अगर गहराई से इसको देखा जाएगा, बारीकी से देखा जाएगा, तो आपको खुद पता चल जाएगा कि कितने विपक्षी दल किसानों को बरगलाने में लगे हुए। अभी मैं कुछ किसी का भाषण सुन रहा था, वो कह रहे थे जी सारे सारा अनाज अंबानी और अडानी खरीद लेंगे। उनको पता ही नहीं है कि बिल किस चीज का है, कुछ नहीं पता उनको कि जी बड़े बड़े वो चीजें बना रहे हैं, साइलोज बना रहे हैं, सब आपका अनाज खरीद कर ले जाएंगे, आपको कुछ नहीं मिलेगा। इस तरह की गलतफहमी फैलाना, मैं तो सोचता हूं कि देशद्रोह की तरह है। आप कैसे लोगों को इस तरह से बरगला सकते हो? और ज्यादातर लोग इसमें वो हैं जिनका किसान से कोई लेना देना नहीं है।
जी। ठीक, आप कह रहे हैं ज्यादातर लोगों का किसान से कोई लेना देना नहीं। आप ये भी कह रहे हैं कि जो लोग भारत के भ्रमित भारत के खिलाफ भ्रमित करने की बात करते हैं वो एक तरीके का देशद्रोह है। लेकिन फिर मेरा सवाल वही है सर आपसे, ये हम देख रहे हैं कि यूएन के सेक्रेटरी जनरल के जो स्पोक्स पर्सन है उन्होंने इस एजिटेशन का जिक्र किया, फार्मर्स प्रोटेस्ट का जिक्र किया, ब्रिटेन के जो एमपीज हैं उनके द्वारा एक चिट्ठी लिखी गई, यूके के हाई कमीशन, यूके में हाई कमीशन के बाहर प्रोटेस्ट की बात की जा रही है, उस तरह की भी खबरें हैं। ये भारत विरोधी लॉबी आपको लग रहा है इस वक्त एक्टिव हो गई है जो इन प्रोटेस्ट का, इस आंदोलन का फायदा उठाना चाहती है?
कनाडा जैसे देश में एक पार्टी बनी है जिसके जो एक अलग तरीके से सिखों की समस्याओं को लेकर चलती है। उनको एक मौका मिल गया और उनको उनको भी शायद इसी तरह से बताया गया होगा कि किसानों का बड़ा शोषण हो रहा है। उनको पता ही नहीं है कि क्या असली चीज क्या है, ना ही उन्होंने जानने की कोशिश की, बस जो उनको बोला गया वो उन्होंने बोलना वहां पर शुरू कर दिया। मुझे ये बताइए, क्या कनाडा के राजनीतिज्ञों को भारत की समस्याओं के बारे में पता है क्या? भारत का किसान कैसे रहता है उसके बारे में पता है क्या? कैसे उसकी फसलें उगती उसके बारे में पता है क्या? कितनी जमीन उसके पास है उसके बारे में पता है क्या? तो ये एक तरीके से अगर आप इसको देखें, एक बड़ी भारी साजिश है जिसके अंदर कोशिश की जा रही है कि जो सरकार इतना अच्छा काम कर रही है उसको कैसे नीचा दिखाया जाए।
ठीक, आप आप साजिश का जिक्र कर रहे हैं, आप कह रहे हैं सरकार को नीचा दिखाने की कोशिश है, आप लॉबी का जिक्र कर रहे हैं, किसकी लॉबी है, कौन लोग हैं इसमें?
आप देखिए, ये आप पत्रकार हैं, आप आपके चैनल बहुत अच्छा काम कर रही है, मुझे पूरा पूरी आशा है कि आप इस चीज़ को जरूर उजागर करेंगे।
जनरल सर, आप मेरे सवाल का जवाब नहीं दे रहे, लेकिन अब समाधान की बात करती हूँ। किसान आंदोलन संगठनों के जो नेता हैं और जो सरकार की तरफ से जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, कृषि मंत्री, केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल जी, लगातार बातचीत चल रही है, पांच राउंड हो चुके हैं, सिक्स्थ राउंड। आपको ये समाधान के कितना करीब इस वक्त लग रहा है, क्योंकि आप खुद भी किसानों से लगातार टच में हैं, बात कर रहे हैं, उनके कंसर्न्स को एड्रेस करने की कोशिश कर रहे हैं।
जो असली किसान हैं, जो किसानों के संगठन किसानों के हितैषी हैं, अगर वो बैठ के बात करेंगे तो कल हल निकल सकता है। लेकिन अगर ये चीज़ें नहीं होती हैं, लोग बाग इसके अंदर सिर्फ अपने स्वार्थ के लिए बात करेंगे तो हल नहीं निकलेगा।
अच्छा, मैं जानती हूँ आप ज्योतिषी नहीं हैं, लेकिन फिर भी मैं समाधान के बारे में अपने दर्शकों को बताना चाहती हूँ। करोड़ों दर्शक इस वक्त आपको देख रहे हैं, कितनी जल्दी किसानों की समस्या का हल हो सकता है?
सॉल्यूशन की तरफ बढ़ रहा है, पांच वार्ताएं हो चुकी हैं, हर चीज समझाई गई है। अब अगर किसानों को बरगलाया ना जाए, किसानों को भ्रमित ना किया जाए तो सॉल्यूशन सामने है, कोई दिक्कत नहीं है। और मेरा अपना मानना है कि किसान भी इस चीज को समझता है, लेकिन अब कोरी राजनीति चल रही है जिसके अंदर विपक्षी दल कूद गए हैं। कुछ ऐसे किसान संगठन हैं जिनका वर्चस्व खत्म हो गया था, वो चाहते हैं कि हम भी दिखाई दें। अच्छा जी, पंजाब से आगे संगठन, शायद हमारा वर्चस्व खत्म हो जाएगा तो हम भी खड़े हो जाते हैं। ये चल रहा है और कुछ नहीं।
ठीक है, केंद्रीय मंत्री जनरल वी के सिंह सर, बहुत बहुत शुक्रिया आपने Zee News के लिए वक्त निकाला अपने इस बिजी स्केड्यूल में से, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। और हमारे साथ कई और खास मेहमान इस वक्त जुड़ गए हैं। हमारे साथ जेडीयू से chief general secretary KC Tyagi ji हैं, हमारे साथ हरविंदर सिंह सरना है शिरोमणि अकाली दल से मास्टर शिवराज सिंह हैं, किसान नेता हैं। हमारे साथ अब से थोड़ी देर बाद संजू वर्मा जुड़ेंगी। सबसे पहले मास्टर शिवराज सिंह, मैं आप ही का रुख करना चाहती हूँ सवाल के साथ। कल का भारत बंद, उसे लेकर आपने सुना केंद्रीय मंत्री ये कह रहे हैं, जनरल वी के सिंह ये कह रहे हैं कि पॉलिटिकल पार्टियां इसे हाईजैक कर लेना चाहती हैं।
मैडम धन्यवाद। जय जवान जय किसान। जनरल साहब ने देश की सीमा पर रक्षा की है, हम खेतों में किसान हैं। जय जवान जय किसान का नारा लाल बहादुर शास्त्री ने दिया था, लेकिन जितना जवान को समय दिया उतना ही मुझे समय दें तो और आपका आभारी रहूंगा। ये बताए जितना जनरल साहब से पूछा उतना ही पूछेंगे।
सर, मैं आपसे भारत बंद को लेकर सवाल पूछ रही हूँ सर, आप ये भारत बंद को लेकर वो कह रहे हैं पॉलिटिकल पार्टियां इसे हाईजैक करने की कोशिश कर रही हैं।
जी मैडम, अभी जो जनरल स... मैं मैडम इतना समय तो देंगे जितने समय हमारे जवान बोले।
सर आप प्लीज आप जवाब दीजिए ना सर, मैं पूछ रही हूँ, आप, आप, आप समय को लेकर आप अपना पॉइंट रखिए।
मैं ये कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं किसान को, किसान को कोई हाईजैक नहीं करता। विपक्ष है, विपक्ष अपनी भूमिका निभा रहा है। जब जनरल साहब विपक्ष में थे ये भी अपनी भूमिका निभाते थे। और किसान सरकार से अपनी मांग रख रहा है। किसान कांग्रेस से, सपा से, बसपा से टकरा जाए, उनसे लड़ाई लड़ाई, भाई तुम हमारा समर्थन क्यों कर रहे हो या बंद कर, ये हमारे हाथ में तो है नहीं। रही कनाडा की बात, मैंने तो आज अखबार में जो हमारा संयुक्त राष्ट्र संघ है उसने भी समर्थन किया है, संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव ने। अब ये हमारी पहुंच तो है नहीं कनाडा तक और संयुक्त राष्ट्र संघ तक। और जब देश ये कहता था कि भाई मोदी जी पूरे विश्व के नेता हैं, तो कनाडा को कहें भाई तुम हमारे बीच में क्यों रोक रहे हैं, संयुक्त राष्ट्र संघ को कहें भाई आपको क्या लेना देना है हमारे आंतरिक मामलों से। दूसरी बात, विपक्ष आ रहा है, मैं तो ये कहता हूं जब को, ये कोविड नाइन्टीन का जब कहर आया था तो मोदी जी ने जनता कर्फ्यू लगाया था। आज किसान हित में रात को बारह बजे मोदी जी कहते जनता कर्फ्यू रहेगा कल का। और भारत बंद तो भाजपा ने भी किया, कांग्रेस ने भी किया, सपा ने भी किया, बसपा ने भी किया, हर राजनीतिक पार्टी ने किया। किसान तो पहली बार कह रहा है भारत बंद के लिए। और फिर हम मांग क्या रहे हैं मैडम, हम सिर्फ ये मांग रहे हैं मंडी भाड़ में जाओ, सरकारी खरीद भाड़ में जाओ। हम तो ये कह रहे हैं कोई भी खरीदे, हमसे अडानी खरीदे, अंबानी खरीदे, कोई और खरीदे, विश्व की विदेशी कंपनी खरीदे, क्या हमको जो सरकार एमएसपी घोषित करती है उससे कम पे कोई ना खरीदे। मंडी कल ही खत्म हो जाओ, मंडियों ने भी तो हमें लूटा ही है।
ठीक है, ठीक
मंडियों ने कौन सा हमारा भी धान लूटा है, सारा बाजरा लूटा है, मक्का लूटी है। हम ना मंडी के पक्ष में है, ना सरकारी खरीद के पक्ष में है, ना अडानी अंबानी। हम तो ये कह रहे हैं हमसे कोई भी खरीदे सरकारी रेट से नीचे ना खरीदे। अगर कोई सरकारी रेट से नीचे खरीदा जाए तो उसे कानूनी अपराध माना जाए, उसका लाइसेंस कैंसिल किया जाए, चाहे वो मंडी आड़ती है चाहे वो कृषि व्यापारी है।
ठीक, आप एमएसपी की बात यहां पर करें, केसी त्यागी भी हमारे साथ है, जमीन से जुड़े हुए नेता है केसी त्यागी जी।
आपने सुना अभी बार बार आज बार बार बीजेपी की तरफ से कहा गया कि इस पूरे आंदोलन को हाईजैक करने की कोशिश की जा रही है। किसान तो शांतिपूर्ण तरीके से कर रहा है, लेकिन कुछ सियासी दल हैं जो उसमें राजनीतिक रोटी सेक रहे हैं।
मैं किसानों के इस जन उभार की प्रशंसा करता हूं। किसान संगठनों को भय है और उनका आंकलन है कि अध्यादेश में जल्दबाजी की गई, किसान संगठनों को बिना विचार विमर्श किए लागू किया गया, सभी प्रमुख दलों द्वारा संसदीय समिति को सौंपे जाने की मांग को अस्वीकार किया गया और संसद में भी अतिरिक्त जल्दबाजी में पास कराया गया, ऐसा किसान संगठनों का कहना है। हमारी पार्टी इन अध्यादेशों को पास कराने में सरकार का साथ दी है, लेकिन अब जब किसानों का आंदोलन जमीन पर पहुंच गया है तो कुछ बुनियादी सवाल पैदा होते हैं और मैं चाहता हूं कि सरकार इन समस्याओं का हल ढूंढे। यद्यपि मैं इस राय का हूं कि जितनी भी पॉलिटिकल पार्टी हैं, मैं पिछले 50 साल से किसान आंदोलन से जुड़ा रहा हूं।
जी।
चौधरी चरण सिंह जी, चौधरी देवीलाल जी, चौधरी महेंद्र सिंह टिकैत, शरद जोशी, सबके साथ मेरा रिश्ता रहा है। लिहाजा ये जितने भी किसानों के, जितने भी पॉलिटिकल पार्टीज के किसान संगठन हैं, उनकी इसमें कोई भूमिका नहीं है, वो सब बेरोजगार हुए बैठे हैं। लिहाजा जो स्पॉन्टेनियस किसान मूवमेंट हुआ है, जो जन उभार किसानों में आया है, इसको गंभीरता से लेना चाहिए। और चूंकि हम और भारतीय जनसंघ जो बीजेपी है, हम लोगों ने मिलकर 50 साल तक कई बार बंद कराए हैं, हड़तालें की हैं, जुलूस निकाले हम लोगों ने। इसलिए किसानों के इस उभार को विपक्षी दलों के साथ जोड़ करके उनको क्रेडिबिलिटी नहीं देनी चाहिए। कांग्रेस पार्टी अगर इतनी मजबूत होती कि इतना बड़ा किसान जन उभार वो ला सकती है, फिर तो उसकी सरकार ही बन गई होती। उनके बस की तो जिले में 50 लोगों का आंदोलन करना भी बस की नहीं है। इसलिए कहना है कि कांग्रेस का कांग्रेस बाहर से सपोर्ट कर सकती है। दूसरा मेरा कहना है कि एमएसपी खत्म नहीं होगी। प्रधानमंत्री ने, मैं जो मेरे किसान नेता भाई हैं उनसे भी कहना चाहता हूं, मैं दोनों सदनों में रहा हूं, मैं बहुत प्रेम से आपसे कह रहा हूं कि प्रधानमंत्री का लोकसभा के पटल पे दिया गया भाषण संवैधानिक चीज होती है।
हम्म।
एक बार इंदिरा जी ने कुछ कह दिया था तो उनकी सदस्यता चली गई थी।
हम्म।
इसलिए बहुत विनम्रता से मैं आपसे कहता हूं, एमएसपी खत्म नहीं होगी, नहीं होगी, नहीं होगी। इसमें जो दूसरी मांग है मैं उसका समर्थक हूं। ये भी मैं मानता हूं कि किसानों को कभी भी सरकार के द्वारा जो घोषित एमएसपी है उसका दाम नहीं मिलता है।
हम्म, हम्म। जी।
इसलिए इस आंदोलन को सरकार को सकारात्मक तरीके से लेकर के और किसान संगठनों को भी एमएसपी का कानूनी अधिकार मिले और उससे कम बेचना ये अपराध माना जाए, ये आप पास करा लीजिए। नंबर एक।
जी।
नंबर दो, न्यूनतम समर्थन मूल्य को किसान का कानूनी अधिकार बनवा लीजिए।
हम्म हम्म।
नंबर तीन, कृषि लागत और मूल्य आयोग को आज तक भी अदिति जी संवैधानिक दर्जा नहीं है। जरूरी नहीं है कि सीएसीपी जो मांग रखती है उसको सरकार माने।
जी।
आज इस आंदोलन के जरिए दूसरा काम आप करा लीजिए, कृषि लागत एवं मूल्य आयोग को संवैधानिक दर्जा दिया जाए। और तीसरा, मैं जो तथाकथित किसान नेता आजकल उभर करके आए हैं, मैं अगर आप थोड़ा सा समय दें तो मैं अपनी एगोनी उनके साथ शेयर करना चाहता हूं। मैं उन लोगों में से हूं जो अपने पिताजी के साथ बुग्गी में बैठ करके मुरादनगर की मंडी में गेहूं भी लेके गया हूं और गुड़ भी लेके गया हूं।
और गन्ना भी लेकर गए होंगे।
और कितना शोषण मंडी में होता था। और गन्ना तो चीनी मिल पे मोदी नगर में गया है, उसकी जो कहानी बता रहे थे जनरल साहब, मैं उनके, वो मेरे बड़े करीबी हैं, मैं रिफ्यूट नहीं करना चाहता। उत्तर प्रदेश के गन्ना किसानों का आज भी आठ हजार करोड़ रुपया चीनी मिल मालिकों पर बकाया है। मैं उस बहस का हिस्सा अब नहीं बनना चाहता जो मिल जाना चाहिए था। किस किस तरह की अदिति जी लूट होती है, इनको यही पता नहीं है कई किसान नेताओं को कि जब किसान मंडी में जाता है तो उस किसान की, उस खेत की सफाई होती है अन्न की, उसको कहते हैं साफ करने वाला रोला।
जी जी
दूसरा एक तोला आता तोलने वाला, वो तोलता है। तीसरा आता थैले का मुंह खोलने वाला। चौथा आता पल्लादार, थैला ढोने वाला।
जी।
इन चारों की जो मेहनत मजदूरी है वो भी किसान के दाम में से कटती है, ये पता ही नहीं किसी को।
ठीक ठीक।
इसलिए मंडियां शोषण का सबसे क्रूर वेपन बनकर के उभरी थी, यद्यपि वो भी समाप्त नहीं हुई है, एक अल्टरनेटिव व्यवस्था की गई है।
जी। केसी त्यागी जी, मेरे पास समय की कमी है, समय की कमी है। जी, आपने जो कंसर्न्स उठाए हैं उन पर संजू वर्मा, ये तो आपके सहयोगी ही बोल रहे हैं।
तो किसान ठीक।
जी अदिति जी, अभी मुझे एटलीस्ट एक मिनट का मौका दीजिए बिना इंटरप्शन के अपनी बात रखने का। पहली बात तो मैं ये कहना चाहती हूं कि जो बार बार किसान भाई बहन ये कह रहे हैं कि सरकार एपीएमसी मंडी खत्म कर रही है, तो मैं आपके चैनल के जरिए बताना चाहती हूं, एपीएमसी मंडी खत्म नहीं हो रही है। एपीएमसी मंडी के अलावा किसानों को अभी ये चॉइस होगी, ये स्वतंत्रता होगी कि वो ट्रेडिंग एरिया में भी अपनी फसल बेच सकते हैं। ट्रेडिंग एरिया में बेचने का फायदा ये है कि ना तो आपको साढ़े तीन से चार प्रतिशत जो बिचौलियों की फीस है वो देनी पड़ेगी, ना तो आपको तीन से चार प्रतिशत रूरल डेवलपमेंट सेस भरना पड़ेगा, ना तो आपको तीन से चार प्रतिशत मंडी फीस भरनी पड़ेगी। तो किसान आठ से बारह प्रतिशत का मुनाफा तो उनको यही हो जाता है कि किसी प्रकार का टैक्स उनको ट्रेडिंग एरिया में भरना नहीं पड़ेगा। दूसरी बात जो लोग बार बार कहते हैं कि कॉन्ट्रैक्ट फ़ार्मिंग के तहत किसान यदि इसके अंडर आएँगे तो ये प्राइवेटाइजेशन हो जाएगा पूरी किसानों की प्रणाली की और किसानों को नुकसान होगा।
जी।
प्राइवेटाइजेशन का सवाल ही नहीं है। सरकार ने क्लियरली कहा है किसानों को ना तो अपनी ज़मीन बेचनी पड़ेगी, ना तो उसको गिरवी रखना पड़ेगा, ना तो उसको लीज में रखना पड़ेगा। और मैं ये बता दूँ कि पंजाब में आज भी जौ, बाजरा और सूरजमुखी इन तीनों फ़सलों में कॉन्ट्रैक्ट फ़ार्मिंग चल रही है। 2006 में महाराष्ट्र से कॉन्ट्रैक्ट फ़ार्मिंग चलती आ रही है।
ठीक।
2003 में जब दिग्विजय सिंह मुख्यमंत्री थे मध्य प्रदेश के, तब भी कॉन्ट्रैक्ट फ़ार्मिंग जारी थी। तो आज कॉन्ट्रैक्ट फ़ार्मिंग के नाम पर सियासी रोटियाँ सेकना ये सरासर विपक्ष की राजनीति है और कुछ नहीं है और किसानों को भ्रमित करने की एक चाल है।
ठीक। ठीक। सरना जी, विपक्ष पर राजनीति का आरोप लगा रही हैं संजू वर्मा और कह रही हैं, गिनवा रही हैं कि तो हमारी सरकार की तरफ़ से अच्छे कदम उठाए गए हैं। तो आप सिर्फ़ सियासत कर रहे हैं।
हेलो।
सरना जी, आवाज़ आ रही है आपको? आप संजू वर्मा को सुन रहे हैं?
हेलो।
वो कह रही हैं कि हमारी सरकार द्वारा तो जितने इश्यूज़ थे उनको एड्रेस किया गया है।
हाँ जी हाँ जी। देखिए देखिए मैं सुन रहा हूँ। मैं देखो देखो मैं सा, सारा मैंने सब वक्ताओं को सुनना है। <clears throat> पहली बात जो जनरल साहब ने कही है ये सरकार और किसानों के बीच में फैसला होगा। ये उन्होंने बिल्कुल ठीक कहा है। अब परसों सरकार और किसान बैठेंगे सरकार को ये कह देवे भी हम इसमें अब फैसला कर लेंगे। दूसरी बात मैं ये कहना चाहता हूँ जब झगड़ा परिवारों में भी बढ़ जाता है तो हेड ऑफ द फैमिली आता है उसको निपटाने। जब बच्चों से बात नहीं बनती है तो बड़े ही आते हैं। तो मैं ये कहता हूँ जब तक मोदी जी और अमित शाह जी इस झगड़े में नहीं आते हैं ये मसला सुलटने वाला नहीं है। वो जिस दिन आके बैठेंगे ये मसला ख़त्म हो जाएगा। उनकी पर्सनैलिटी भी है उनका वक्तव्य भी है सब लोग उनको मानते भी हैं। ही शुड कम फॉरवर्ड क्योंकि खाली ये खेतों का खलियानों का नुकसान नहीं हो रहा।
सरना जी, प्रधानमंत्री द्वारा तो बार बार आश्वासन दिया गया है।
अब ये सारा व्यापार जो है ये तबाह हो चुका है।
अभी उसी आश्वासन का ज़िक्र तो केसी त्यागी जी कर रहे थे।
और जो केसी त्यागी साहब ने कहा है।
उसकी संवैधानिक वैधता का ज़िक्र ही तो केसी त्यागी जी कर रहे थे। मेरे पास समय की कमी है, आप सभी मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया, लेकिन इस उम्मीद के साथ कि जो मीटिंग नौ तारीख को होनी है, इसमें किसानों की समस्याओं का हल निकलेगा। इसी उम्मीद के साथ।
Presenting Zee News app available on Google Play and App Store. Download it now.